ओम शांति twenty fifth July twenty twenty two. आज की अव्यक्त मुरली। शांति में बैठकर बाबा के महावाक्य सुनेंगे और आत्मसात कर लेंगे। अव्यक्त मुरलियों में से चुने हुए अनमोल महावाक्य। टाइटल है 108 रत्नों की वैजयंती माला में आने के लिए संस्कार मिलन की रास करो। 108 रत्नों की वैजयंती माला में आने के लिए संस्कार मिलन की रास करो। बाबा कहते हैं, कोई भी माला जब बनाते हैं तो एक दाना दूसरे दाने से मिला हुआ रहता है। वैजयंती माला में चाहे कोई 108वां नंबर हो, लेकिन दाना दाने से मिला होता है। तो सभी को यह महसूसता आए कि यह तो माला के समान पिरोए हुए मन के हैं। वैरायटी संस्कार होते भी समीप दिखाई दे। बाबा कहते एक दो के संस्कारों को जान करके, एक दो के स्नेह प्रेम में एक दो से मिलजुल कर रहना, यह माला के दानों की विशेषता है। लेकिन एक दो के स्नेही तब बनेंगे जब संस्कार और संकल्पों को एक दो से मिलाएँगे। इसके लिए सरलता का गुण धारण करो। बाबा कहते हैं, अभी तक स्तुति के आधार पर स्थिति है तो कर्म करते हो उसके फल की इच्छा रहती है। स्तुति नहीं मिलती तो स्थिति नहीं रहती। निंदा होती है तो धनी को भूल निर्धन के बन जाते हो, फिर संस्कारों का टकराव शुरू हो जाता है। यही दो बातें माला से बाहर कर देती हैं। इसलिए स्तुति और निंदा दोनों में समान स्थिति बनाओ। बाबा कहते हैं, संस्कार मिलाने के लिए जहाँ मालिक हो चलना है वहाँ बालक नहीं बनना है, और जहाँ बालक बनना है वहाँ मालिक नहीं बनना है। बालकपन अर्थात निरसंकल्प, जो भी आज्ञा मिले, डायरेक्शन मिले, उस पर चलना। मालिक बन, अपनी राय दो, फिर बालक बन जाओ तो टकराव से बच जाएँगे। बाबा कहते हैं, सर्विस में सफलता का आधार है नम्रता। जितनी नम्रता उतनी सफलता। नम्रता आती है निमित्त समझने से। नम्रता के गुण से सब नमन करते हैं। जो खुद झुकता है उसके आगे सब भी झुकते हैं। इसलिए शरीर को निमित्त मात्र समझकर चलो और सर्विस में अपने को निमित्त समझकर चलो, तब नम्रता आएगी। जहाँ नम्रता है वहाँ टकराव नहीं हो सकता, स्वतः संस्कार मिलन हो जाएगा।
बाबा कहते, मन में जो भी संकल्प उत्पन्न होते हैं, उनमें सच्चाई और सफ़ाई चाहिए। अंदर कोई भी विकर्म का किचड़ा नहीं हो, कोई भी भाव, स्वभाव, पुराने संस्कारों का भी किचड़ा नहीं हो। जो ऐसी सफ़ाई वाला होगा, वो सच्चा होगा और जो सच्चा होगा, वह सबका प्रिय होगा। सबके प्रिय बन जाओ तो संस्कार मिलन की रास हो जाएगी। सच्चे पर साहिब राज़ी होता है। बाबा कहते हैं, संस्कार मिलन की रास करने के लिए अपनी नेचर को इजी और एक्टिव बनाओ। इजी अर्थात अपने पुरुषार्थ में संस्कार, संस्कारों में भारीपन ना हो। इजी है तो एक्टिव है। इजी रहने से सब कार्य भी इजी, पुरुषार्थ भी इजी हो जाता है। खुद इजी नहीं बनते तो मुश्किलातों का सामना करना पड़ता है। फिर अपने संस्कार, अपनी कमजोरियों, मुश्किलों के रूप में देखने को सामने आती हैं। बाबा कहते हैं, संस्कार मिलन की रास तब हो जब हर एक की विशेषता देखो और स्वयं को विशेष आत्मा समझ विशेषताओं से संपन्न बनो। यह मेरा संस्कार है, यह मेरे संस्कार शब्द भी मिट जाए, इतने तक मिटाना है जो कि नेचर भी बदल जाए। जब हर एक की नेचर बदले तब आप लोगों के अव्यक्ति फीचर्स बनेंगे। बाबा कहते हैं, बाप दादा बच्चों को विश्व महाराजन बनाने की पढ़ाई पढ़ाते हैं। विश्व महाराजन बनने वाले सर्व के स्नेही होंगे। जैसे बाप सर्व के स्नेही और सर्व उनके स्नेही हैं, ऐसे एक एक के अंदर से उसके प्रति स्नेह के फूल बरसेंगे। जब स्नेह प्रेम के फूल यहाँ बरसेंगे तब जड़ चित्रों पर भी फूल बरसेंगे। तो लक्ष्य रखो कि सर्व के स्नेह प्रेम के पुष्प पात्र बने। स्नेह प्रेम मिलेगा सहयोग देने से। बाबा कहते सदैव यही लक्ष्य रखो कि हमारी चलन द्वारा कोई को भी दुख ना हो। मेरी चलन, संकल्प, वाणी और हर कर्म सुखदाई हो। यह है ब्राह्मण कुल की रीति। यही रीति अपना लो तो संस्कार मिलन की रास हो जाएगी। अच्छा, ओम शांति। शुक्रिया बाबा, शुक्रिया।